नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ रश्मि। bihar में अफसरशाही को लेकर jitan ram manjhi की पार्टी की तरफ से बड़ा बयान दे दिया गया है। आपको बताएं कि jitan ram manjhi की पार्टी ने साफ शब्दों में कहा है कि अफसरशाही bihar में बर्दाश्त नहीं की जाएगी और हर कीमत पर हम की तरफ से जो बातें कही जाएंगी उसे cm nitish kumar को माननी ही होगी। तो आपको बताएं कि अफसरशाही को लेकर जहां एक तरफ विपक्ष की तरफ से cm nitish kumar को टारगेट किया जाता है, इतना ही नहीं खुद bihar सरकार के मंत्री मदन सहनी ये कहते हैं कि अफसर उनकी बात नहीं सुन रहे हैं, ऐसे में वो इस्तीफा दे देंगे। लेकिन इस सब के बीच जहां एक तरफ cm nitish kumar के ऊपर उंगली उठ रही थी, ऐसे में jitan ram manjhi का ये कहना कि अफसरशाही bihar में बर्दाश्त नहीं की जाएगी और हर कीमत पर हम की तरफ से जो बातें कही जाएंगी उसे cm nitish kumar को माननी ही होगी। क्या कुछ है jitan ram manjhi का कहना, क्या कुछ उनकी पार्टी की तरफ से कही गई है और किस तरह से उन्होंने cm nitish kumar को चेताया है, आपको पूरी जानकारी देते हैं। हम के प्रदेश अध्यक्ष बी एल वैश्यंत्री ने कहा कि हिंदुस्तान अवाम मोर्चा की सरकार में अहम भूमिका है। जन समस्याओं को लेकर पार्टी के कार्यकर्ताओं अफसरों से मिले और समस्याओं का समाधान करें। पार्टी के कार्यकर्ताओं की बात निश्चित तौर पर पदाधिकारी सुनेंगे। यदि अफसरों के द्वारा कार्यकर्ताओं की अनदेखी होती है तो उसे हमारी पार्टी कभी बर्दाश्त नहीं करेगी। बी एल वैश्यंत्री ने संगठन विस्तार को लेकर आयोजित पार्टी के प्रदेश सचिवों को बैठक में पार्टी नेताओं को पूर्व मुख्यमंत्री jitan ram manjhi के विचारों को गांव-गांव तक पहुंचाने के लिए भी कहा है। तो इस वक्त ये बड़ा बयान हम की पार्टी की तरफ से दिया गया है। आपको बताएं कि जिस तरह से bihar में अफसरशाही की खबरें सामने आ रही थी, इतना ही नहीं खुद bihar सरकार के मंत्री मदन सहनी ही अपने अफसरों पर आरोप लगाते हैं और ये कहते हैं कि अफसर उनकी बात नहीं सुन रहे, ऐसे में वो इस्तीफा दे देंगे। चाहे हम विपक्ष की बात करें या फिर खुद bihar सरकार के मंत्री की बात करें, हर तरफ से cm nitish kumar के अफसरों पर उंगली उठ रही है। कहा जा रहा है कि bihar सरकार के अफसर अपनी मनमानी करते हैं, विधायकों की बात नहीं सुनते। ऐसे में कई ऐसे नेता हैं जिन्होंने अपनी नाराजगी जताई है। लेकिन अब इसको लेकर हम की तरफ से ये बड़ा बयान सामने आया जिसमें साफ शब्दों में ये कह दिया गया है कि अगर अफसर उनकी बात नहीं सुनेंगे तो उनके तरफ से कड़ा एक्शन भी लिया जाएगा। यानी कि अब jitan ram manjhi ने खुला ऐलान करते हुए cm nitish kumar को चेता दिया है कि आप अपने अफसरों को समझा दीजिए, क्योंकि कहीं ना कहीं jitan ram manjhi का इसी ओर इशारा है कि cm nitish kumar के अफसर अपनी मनमानी करते हैं और बात नहीं सुनते। ऐसे में jitan ram manjhi की तरफ से यह बड़ा बयान सामने आया है। देखना होगा कि cm nitish kumar की तरफ से इस पर क्या जवाब दिया जाता है या फिर विपक्ष इसे एक बार फिर अपने फायदे में इस्तेमाल करती है और उनकी तरफ से बयानबाजी की जाती है। लेकिन इस वक्त जिस तरह से bihar में अफसरों को लेकर सवाल उठाए जा रहे थे, उनके मनमानी को लेकर सवाल उठाए जा रहे थे, ऐसे में jitan ram manjhi का ये बयान आने के बाद bihar की राजनीति में बड़ा बवाल होना तय है। फिलहाल के लिए इतना ही। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहिए News4Nation के साथ। नमस्कार।